दोस्तों निफ्टी में हमने जो भी कल बैंक निफ्टी एनालिसिस किया था, उस एनालिसिस के हिसाब से अब मैंने कल आपको साइकोलॉजी के बारे में भी बताया था कि साइकोलॉजी लेवल कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जब निफ्टी गैप डाउन ओपन हुआ और उसके बाद नीचे की तरफ जा रहा था, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इसके इस साइड में बिल्कुल भी कोई स्टॉप लॉस नहीं था, या फिर यहाँ पे उसके लिए स्टॉप लॉस हंटिंग के लिए कोई भी जगह नहीं थी। तो अब मुझे जैसे ही रेड कैंडल बनी, और वैसे भी ये हमारा सपोर्ट लेवल है और सपोर्ट लेवल पे हम सिर्फ कॉल के लिए वेट करते हैं। सपोर्ट लेवल के नीचे ओपन हुआ है और सपोर्ट लेवल के यहाँ पे नीचे अगर समझ लीजिए कि यहाँ पे कोई कैंडल्स होती, ठीक है, ऐसी कैंडल्स होती यहाँ पे, ठीक है, तो फिर बात अलग थी, लेकिन हम यहाँ पे वेट कर सकते थे क्योंकि यहाँ इन कैंडल्स के नीचे जा सकता था, लेकिन यहाँ पे कोई कैंडल्स ही नहीं बनी थी, तो फिर यहाँ पे नीचे क्यों जाएगा, बराबर है ना। तो यहाँ पे हम वेट किया, कॉल के लिए वेट किया, उसके बाद यहाँ पे कंसोलिडेशन किया, ठीक है, डिमांड, डिमांड लेवल डेवलप हुई यहाँ पे। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी कैंडल बनी, उसके बाद एक सप्लाई वाली कैंडल बनी, ठीक है, इसे हम इनसाइड कैंडल बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो कैंडल बनी उसके बाद अब यहाँ पे डिसाइड होता कि ये कैंडल कंटिन्यू नीचे की तरफ करती और इसके लेवल को तो ब्रेक करती तो हमें यहाँ पे नीचे वाली रैली दिखाई देती, सेलिंग की रैली दिखाई देती। लेकिन इस कैंडल ने क्या किया कि इसका हाई ब्रेक किया उसके बाद वाली कैंडल ने, ग्रीन कैंडल। तो यहाँ पे हमें पता चला कि अब यहाँ पे निफ्टी में डिमांड शुरू हो गई है, ठीक है। निफ्टी में क्या शुरू हो गई, डिमांड। अब ये जो लाइन मैंने खींची है उसे हम वन मिनट में देखते हैं कि वन मिनट में वहाँ पे क्या हुआ होगा, कैसे सिचुएशन हुई होगी। तो देखिए जब भी आप ट्रेड लेते हो तो वन मिनट और फिफ्टीन मिनट का ऐसे की तरह कॉम्बिनेशन करके हमें यहाँ पे देखना है। देखिए यहाँ पे जो हमने लाइन खींची है ना, तो ये वाली वो लाइन है। उसके बाद तो ये जो लाइन मैंने खींची है उसके नीचे देखिए क्या क्या हुआ है वन मिनट में। जैसे ओपन होने के बाद से हम देखेंगे, देखिए ओपन हुआ, बहुत ज़्यादा देर तक कंसोलिडेट किया है, बहुत ज़्यादा देर तक। देखें उसके बाद जैसे ही इसने इस लाइन को ब्रेक किया, इस लाइन को ब्रेक किया, ठीक है, मतलब ये पुल बैक ही बना, इसे टच करके बाद नीचे आया था तो ये पुल बैक था, इसे ब्रेक करने के बाद यहाँ पे बिल्कुल ऊपर तक रैली हमें दिखाई दी। उसके बाद भी कुछ देर तो कंसोलिडेट रहा है, लेकिन वो बाइंग वाला कंसोलिडेशन रहा है, ठीक है।
तो आज तो एक्सपायरी था तो यहाँ पे प्रीमियम डीके ज़्यादा होता था, तो इस लेवल में हमें बिल्कुल भी एंट्री नहीं लेनी थी, क्योंकि यहाँ पे प्रीमियम डीके होके आपका स्टॉप लॉस hundred and one percent hit होता। तो इससे बेहतर है कि ये नॉर्मल मतलब फ्राइडे, मंडे और ट्यूसडे के लिए मैं ये एनालिसिस बोल रहा हूँ यहाँ पे कि हम इसे इसमें किस तरीके से एनालिसिस कर सकते थे। तो चलिए अब फिफ्टीन मिनट में जाते हैं और वहाँ पे हम देखते हैं कि हमें आ, कल के लिए क्या करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अब मैं पहले सभी के ड्राइंग जो भी निकले हैं वो सब निकाल देता हूँ और अब नए यहाँ पे हम निकालेंगे। ये हमारे लिए हो गया रेजिस्टेंस, मतलब 18,210 का हमारे लिए रेजिस्टेंस बन गया। उसके बाद हमारे लिए सपोर्ट तो यही लेवल बना, ठीक है। और पुल बैक जो है, अब यहाँ पे पुल बैक तो नहीं है आया है, हम कल वाला ही पुल बैक यहाँ पे कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। पुल बैक को रेड कर देते हैं। और देखिए दोस्तों, जैसे बैंक निफ्टी में ऊपर वाला अप ट्रेंड वाला ट्रेंड के साइन दिखाई दे रहे हैं, इससे निफ्टी में कोई ट्रेंड के साइन नहीं है। निफ्टी जब 18,300 के ऊपर जाएगा तभी हमें उसमें अप ट्रेंड दिखाई देगा, लेकिन अभी भी निफ्टी में हम क्या कहेंगे, सेलिंग वाला ट्रेंड है। तो देखिए जैसे भी कैंडल्स बनेंगे, जिस हिसाब से मार्केट ओपन होगा उसी हिसाब से डिमांड और सप्लाई की मदद लेके हमें इसमें ट्रेड करना है। अगर निफ्टी कल 18,210 के ऊपर ओपन होके ऊपर ही सस्टेन करेगा तो ज़्यादा चांसेस है कि ऊपर के लेवल पे आपको एक तो कंसोलिडेट दिखाई देगा या फिर ऊपर हाईएस्ट बाइंग के रैली दिखाई देगी, ठीक है। अगर बीच में ओपन होता है ये और इन दोनों लेवल्स को ब्रेक न करते हुए बीच में रहेगा तो कंसोलिडेशन दिखाई देगा। लेकिन अगर निफ्टी बीच में ओपन होकर यहाँ पे नीचे आ जाएगा या फिर डायरेक्टली गैप डाउन ओपन होकर अट्ठारह हज़ार के नीचे जाके सस्टेन करेगा तो बहुत ज़्यादा सेलिंग दिखाई दे सकती है। तो ये तीन चांसेस कल हो सकते हैं। साइकोलॉजी लेवल पे देखेंगे कि शायद देखिए कल ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस ऐसे हो सकते हैं कि निफ्टी ओपन हो जाए और ओपन यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, कहीं पे हो, सेलिंग के रैली दिखाई दे, फिर ऊपर जाए, स्टॉप लॉस हिट करे, अगर उसे ऊपर जाना है तो नीचे आए और फिर ऊपर चला जाए, ठीक है। अब उसे अगर ऐसा नहीं, ऊपर नहीं जाना है तो यहाँ से नीचे आया, ऊपर गया, ठीक है, तो नीचे आए फिर ऊपर जाए और फिर यहाँ पे नीचे आएगा, मतलब एम वाला पैटर्न बनाएगा नीचे गिरने के लिए। आप देखिए अगर ओपन हो गया कहीं पे भी और डायरेक्टली बाइंग की रैली शुरू कर देता है, ठीक है, सेलिंग के बजाय बाइंग की रैली शुरू कर देता है। अब यहाँ पे आएगा, स्टॉप लॉस हिट करेगा और यहाँ पे आकर स्टॉप लॉस हिट करके उसे ऊपर जाना है तो थोड़ा ऊपर जाएगा, नीचे और फिर ऊपर जाएगा, डब्ल्यू वाला पैटर्न बनाएगा। लेकिन अगर उसे ऊपर नहीं जाना है तो यहाँ पे फिर एक बार वो यम वाला पैटर्न बनाएगा, फिर नीचे गिरेगा, ठीक है। तो इस साइकोलॉजी लेवल को आप ध्यान में रखिए और उसके हिसाब से कल ट्रेड लीजिए, स्टॉप लॉस लगा के लीजिए। कल एक दो तीन कितने भी ट्रेड लीजिए, कल अच्छा मार्केट होता है और कल हमारे टारगेट्स भी अच्छे होते ही हैं हंड्रेड एंड परसेंट। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ इस चैनल को शेयर कीजिए। इसी तरह के अच्छे वीडियो के साथ आप सभी से मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much, bye bye दोस्तों।